ही कहना चाहिए था। राहुल गांधी को ट्वीट करना पड़ रहा है दिल्ली से, लेकिन सरकार नहीं कुछ कर रही है।
ऐसा नहीं है। देखिए, गृह मंत्रालय मेरे पास नहीं है, लेकिन मैं सरकार का हिस्सा हूँ, इसलिए मुझे लगता है कि ये जवाबदेही सामूहिक है, सब लोगों की है, विशेष रूप से सरकार में हम सब बैठे लोगों की है। अगर कुछ हुआ है तो उसको स्वीकार कर कर उस पर करेक्टिव एक्शन उठाना चाहिए, लोगों में कॉन्फिडेंस हो। बड़ा शर्मिंदा हूँ कि देश में, प्रदेश में इस प्रकार की घटना आज हो रही है और विशेष रूप से गृह मंत्रालय को तो बहुत सतर्कता से काम करना चाहिए। इस पर हमको, हमारी सरकार को और गहराई से काम करने की ज़रूरत है, क्योंकि इस प्रकार की घटना से विश्वास टूटता है लोगों का।
Rajasthan में दो दलित युवकों के साथ दिल दहला देने वाली घटना हुई है। हमारे साथ हैं राज्य के उप मुख्यमंत्री Sachin Pilot. सर, जिस तरह से एक वीडियो सामने आया है, कांग्रेस के पूर्व राष्ट्रीय अध्यक्ष राहुल गांधी ने भी इसकी भर्त्सना की है और दोषियों पर कड़ी कार्रवाई की मांग की है। ये अपने आप में दिखाता है कि किस तरह के हालात में जी रहे हैं हम।
मैं बड़ा शर्मिंदा हूँ कि देश में, प्रदेश में इस प्रकार की घटना आज हो रही है। ये वाक्य सोलह तारीख का है <clears throat> और खासकर दलितों के साथ इस प्रकार का कोई घटनाक्रम सामने आता है तो दिल दहलाने वाला है और मैं समझता हूँ कि ये दरिंदगी की परिकाष्ठा है। इस
लेकिन 16 तारीख की घटना के बाद भी और पुलिस पाँच दिन बाद जागे, चार दिन बाद जागे, तो सरकार पर भी सवाल उठते हैं।
पूरे, मैं कह रहा हूँ पूरी जांच का विषय है। अगर कहीं लापरवाही हुई है, इतने दिनों तक इस पर कोई रिपोर्ट नहीं लिखी गई, उसकी जांच होनी चाहिए। और मुझे बताया गया है कि जो आरोपी एफआईआर में नाम दर्ज था उनको सबको अरेस्ट किया गया है, लेकिन इस प्रकार का कोई दिन दहाड़े बिना खौफ के इस घटना को अंजाम दे सकता है, इसमें कहीं ना कहीं हम लोगों को आत्मचिंतन करना पड़ेगा और गृह मंत्रालय के महकमे को ये देखना पड़ेगा कि उनके रहते हुए इस प्रकार लोग उत्पीड़न कर रहे हैं और इसकी कोई कल्पना नहीं कर सकता है। इसकी हम भर्त्सना भी करते हैं, लेकिन मुझे लगता है कि सिस्टम को और इस देश में जो दलितों के साथ और आदिवासियों के साथ जिस प्रकार की घटनाएं हो रही हैं वो हम सबके लिए बड़ी शर्म की बात है।
तो वो शर्म की बात है सर, लेकिन जिस तरह से उससे बड़ी ज़्यादा शर्म की बात सरकार के लिए है कि जब VIDEO VIRAL होता है तो पुलिस थाने में वो पीड़ित बच्चे बुलाए जाते हैं और पहले उनके ऊपर एफआईआर दर्ज होता है। इससे ज़्यादा डूब मरने वाली बात तो क्या हो सकती है सिस्टम के लिए?
मैं खुद ही आपको कह रहा हूँ कि सिस्टम में कहीं ना कहीं कमी है। एफआईआर दर्ज करी गई और जिन्होंने पीटा उन्होंने भी करी और इन्होंने भी करी, लेकिन जिस प्रकार से जो VIDEO हमने देखा है, जो सामने आया है, मुझे नहीं लगता कि इसमें कहीं कोई डिबेट की बात है। लापरवाही हुई है अगर, तो मैंने ये भी कहा है कि अगर पुलिस महकमे में, डिपार्टमेंट में, प्रशासन में कहीं लापरवाही हुई है, अगर कहीं किसी ने जानबूझ के लापरवाही करने का काम किया है, उस पर सख्त कार्रवाई करनी चाहिए। और गृह मंत्रालय को निश्चित रूप से जो लॉ एंड ऑर्डर है, खासकर दलितों के प्रति जो दुर्भावना दिख रही है इस वीडियो के माध्यम से, उस पर और अधिक कार्रवाई करने की ज़रूरत है।
आ, क्या पार्टी की तरफ से आप भी चाहेंगे कि इस मामले की तह तक जाया जाए? वहाँ पर जैसा कि आपके यूथ कांग्रेस के एनयूसीआई के लड़के भी वहाँ प्रदर्शन कर रहे हैं कि जो एजेंसी का मालिक है वो अब तक अरेस्ट नहीं हुआ है।
बिल्कुल, मैं प्रदेश कांग्रेस कमेटी की तरफ से मैंने टीम गठित करी है और वो तथ्यात्मक विवरण कर कर मुझे पूरी जानकारी देंगे। पॉलिटिकल पार्टी होने के नाते हम लोग हमेशा इस बात को संज्ञान में लेते हैं जब भी कहीं दुष्कर्म होता है या कहीं ऐसी घटना का को अंजाम दिया जाता है। लेकिन मैं फिर कहता हूँ कि लॉ एंड ऑर्डर और एक प्रशासनिक ढील, इस पर हमको, हमारी सरकार को और गहराई से काम करने की ज़रूरत है, क्योंकि इस प्रकार की घटना से विश्वास टूटता है लोगों का सिस्टम के अंदर। अगर इस प्रकार दलितों के साथ कोई घटना होती है तो क्या संदेश हम दे रहे हैं पूरे देश को, इस पर हमें सोचना पड़ेगा। और सिर्फ कार्रवाई करना मैं समझता हूँ नाकाफ़ी है, क्योंकि कार्रवाई तो अब मीडिया में आया है, चल रहा है, लेकिन जो वातावरण बना है, लोग इस प्रकार की घटना को कर सकते हैं, उनको लगता है हमारा कुछ बिगड़ेगा नहीं, उस मानसिकता को परिवर्तित करने की ज़रूरत है और उसके लिए कठोर कदम उठाने पड़ेंगे। इसमें मुझे कहने में कोई संकोच नहीं है।
जवाबदेही इसलिए भी बनती है कि आपने जयपुर में बड़ी रैली की थी जब डेल्टा कांड हुआ था तो, तो दलित लड़की के साथ। अब आपके सरकार में भी लगातार इस तरह की काम हो रहा है।
सर जी, मेरा स्टैंड वही है, मैं चाहे विपक्ष पे हूँ चाहे सरकार में हूँ, दलितों के साथ, गरीबों के साथ, आदिवासियों के साथ, किसी भी असहाय व्यक्ति के साथ अगर कहीं दुर्घटना होती है, जुल्म का किया जाता है या इस प्रकार की उसको पीड़ा दी जाती है, उसके सख्त मैं खिलाफ पहले भी था और आज भी हूँ। और दायित्व तो हमारा बढ़ जाता है क्योंकि हम सरकार में हैं और सरकार बनने से पहले हमने दलितों के खिलाफ जो ऐसी वारदातें होती थी, हमने बहुत बड़ा इशू बनाया था। तो स्वाभाविक रूप से आज हमको अपने गिरबान में झांकना पड़ेगा कि हम सरकार में हैं और फिर भी अगर इस प्रकार की अगर इंसिडेंट सामने आते हैं तो हम सबको बहुत मेहनत करने की ज़रूरत पड़ेगी लोगों का विश्वास जीतने के लिए, क्योंकि ये एक व्यक्ति की बात नहीं है, ये ये जातिगत और उत्पीड़न करने का जो एक आ, काम हो रहा है, rajasthan में हो या कहीं और हो, उस पर न सिर्फ काबू लाने की ज़रूरत है, लेकिन ये आ, लोगों के जहन में संदेश जाना बहुत ज़रूरी है कि इस प्रकार की घटनाओं को कोई एक्सेप्ट नहीं करेगा। ये इनह्यूमन है, बारबेरिक है। मैं समझता हूँ मानवता की सीमाओं को लांघ के किसी ने इस काम को किया है। सख्त कार्रवाई करेंगे हम लोग उसके ऊपर, और अगर कहीं प्रशासन या पुलिस की ढिलाई भी है तो उस पर भी कार्रवाई करनी चाहिए।
एक आखिरी सवाल, आ, सरकार यहाँ पर है और राहुल गांधी को वहाँ से ट्वीट करना पड़ रहा है, कम से कम सरकार को आ, सामने आकर कहना चाहिए था, ट्वीट के जरिए ही कहना चाहिए था। राहुल गांधी को ट्वीट करना पड़ रहा है दिल्ली से, लेकिन सरकार नहीं कुछ कर रही है।
ऐसा नहीं है। देखिए, गृह मंत्रालय मेरे पास नहीं है, लेकिन मैं सरकार का हिस्सा हूँ, इसलिए मुझे लगता है कि ये जवाबदेही सामूहिक है, सब लोगों की है, विशेष रूप से सरकार में हम सब बैठे लोगों की है। अगर कुछ हुआ है तो उसको स्वीकार कर कर उस पर करेक्टिव एक्शन उठाना चाहिए, लोगों में कॉन्फिडेंस हो। इसलिए मैं समझता हूँ कि जो अब तक कार्रवाई हुई है, मैंने जानकारी प्राप्त की है पुलिस के माध्यम से, तो लोगों को अरेस्ट किया गया है, उन पर केसेस दर्ज किए गए हैं, कार्रवाई हो रही है। लेकिन जो डिले अगर रहा है, अगर किसी की लापरवाही से डिले रहा है, उस पर हम कार्रवाई करेंगे। लेकिन मोटी बात यह है कि ये घटनाक्रम हुआ और बड़ा दर्दनाक है, अनएक्सेप्टेबल है, और कम से कम मैं और मैंने अभी टीम गठित करी है, मेरी पार्टी के वरिष्ठ नेता वहाँ जाएंगे और तथ्यात्मक विवरण लेंगे। कई बार कुछ साथी इस वर्ग के आते हैं जो अपनी बात बोल भी नहीं पाते हैं, कोई थाने में नहीं जा पाता है, रिपोर्ट नहीं करा पाता है, तो उन सारे पहलू पर हम लोग अपनी निगरानी बनाए हुए हैं। और मैं इतना ही कहना चाहता हूँ कि पार्टी की तरफ से और सरकार की तरफ से इसका हम लोग पुनर्वर्ती इसको ना होने दें, इस पर हमारा ध्यान जाना चाहिए और विशेष रूप से गृह मंत्रालय को तो बहुत सतर्कता से काम करना चाहिए।
यह है उप मुख्यमंत्री SACHIN PILOT जो कठोर कार्रवाई की मांग करने के साथ साथ ये भी कह रहे हैं कि इस घटना पर हम शर्मिंदा हैं, लेकिन उम्मीद करते हैं कि सरकार के जो लोग बैठे हैं सभी लोग शर्मिंदा हों, तब जाकर इस तरह के हालात आगे से नहीं बन पाएँ। कैमरामैन शर्मा के साथ शरद कुमार, जयपुर।